Hello students, जाहिंद, तो इस वीडियो के नेरा हम बात करेंगे 2019 के question की, जो हमारे CDS के paper हैं पूछे गए हैं, equation chapter में से, शुरू करते अपने पहले question के साथ, पहला question कुछ ऐसा है, Which one of following pair of the numbers is the solution of quadratic equation, जो भी है इस equation का आपको पताना है कौन सा pair इसका solution है, option से कर सकते हो, जल्दी हो जाएगा, अब X की जगा आप डिरेक्ट 1 पुट करके देखें, क्योंकि 1 दो option में हैं, अब X की जगा 1 पुट करेंगे, satisfy नहीं करेगा, उसके बाद X की जगा 2 पुट करके देखें, या minus 2 पुट करके देखें, तो आप देखेंगे कि 0 और minus 2 इस equation को satisfy कर जाएंगे, एक तो यह तरीका हो गया, option पुट करके, नहीं तो इसका basic क्या बोलता है, 3 की पावर X plus 2 को मैं लिख सकता हूँ, 3 की पावर X into 3 की पावर 2, मतलब 9, plus 3 की पावर minus X को मैं लिख सकता हूँ, 1 upon 3 की पावर X, age equal to 10, और 3 raise to power X को मैं थोड़ी देर के लिए Y मान लेता हूँ, तो यह बनेगा 9Y plus 1 by Y, age equal to 10, इस तरीके से आप इस equation को solve कर लें, और यहां से आपके पास Y की दो value आजएगी, एक Y की value 1 by 9 आएगी, और इस quality equation को solve करके, एक Y की value आपके पास, एक तो value आजएगी 1 by 9, और दूसरी value आजएगी 1, Y हमने माना था 3 raise to power X को, तो यहां से X की value आपके पास minus 2 आजएगी, और यहां से X की value आपके पास 0 आजएगी, तो यह 0 और minus 2, यह दोनों इस question के solution रहेंगी, तो पहले question का अंसर आपके पास B option है, दूसरे question के और बढ़ते हैं, second question क्या कहता है, कहता है, इस inequality के बारे में बताओ, तो हम N की अलग-अलग value पूट करके देखते हैं, N को 1 put किया, तो 3 greater than 1 होता है, बिल्कुल ठीक बात, N को 2 put किया, 9 greater than 8 होता है, बिल्कुल ठीक है, N को 3 put किया, 27 greater than 27, यह बात गलत है, N को 4 put करेंगे, तो 81 greater than 64, यह बात सही है, मतलब यह inequality हमेशा सही है, बस N is equal to 3 पर सही नहीं है, तो इसलिए इस question का answer, D option हो जाएगा, तो मैं N की जगह पर कोई भी value put कर सकता हूँ, लेकिन N की जगह पर 3 put नहीं कर सकता हूँ, और अगर इस question के बेसिक की और जाएगे, detail से जाएगे, तो आप इस question को लोग लेकर कर सकते हैं, लोग लेकर इस question को अपने proof कर सकते हैं, लेकिन हमें इतना time नहीं लगाना, क्योंक option से देखते ही होने वाला था, दूसरे question के बाद में तीसरे question के और चलता हूँ, थर्ड question, तो a man who recently died, left a sum of रुपाय तीन लाख नभी हजार, among his wife, five son है, और चार डोटर है, वाइफ है, पांच son है, और चार उसकी डोटर है, उसने बोला, he directed that, each son should receive three times as much as each daughter, and each daughter should receive twice as much as mother, ठीक बात है, mother को अगर x मिलते हैं, तो हर एक डोटर को twice मिलता है, मतलब 2x, हर एक son को डोटर से thrice मिलता है, मतलब 6x, तो एक mother है, amount होगी x रुपाई, पांच son है, और हर एक son को 6x पैसे मिले हैं, तो 5 into 6x होजएगा 30x, plus 4 into 2x होजएगा 8x, और टोटल आपके पास 3,90,000 है, तो 39x is equal to 3,90,000, और यहाँ से x की value आपके पास आ रही है, 10,000, तो इस question का answer C option हो जाएगा, हर एक डोटर को 2x amount मिली है, हर एक son को 6x amount मिली थी, और wife को x, तो टोटल सम बन गया 39x, और x की value हुमरे पास आजएगे 10,000, question number 4 की और चलता हूँ, 2019 के first paper का ही चोथा question है, P और Q कहता है, roots of this equation है, P minus Q की value 1 है, तो value of R बताओ क्या होगी, तो मुझे पता है, दोनों root का जो difference होता है, वो दोनों root के sum के square minus 4PQ, इसके equal होता है, तो P minus Q की value आपको question में 1 दे रखिए, दोनों root का sum हम जानते हैं, minus B upon A होता है, मतलब 225 आएगा, 15 का square 225, minus 4, दोनों root का product, जो की question के अंदर R दिया गया है, दोनों root का product, question के अंदर R दे रखा है, इसको जब मैं solve करूंगा, तो 1 is equal to 225 minus 4R, तो यहां से 4R की value 224 आ रही है, तो R की value आपके पास आजाएगी, 56 हो जाएगी, तो इस question का answer B option हो जाएगा, दोनों root का sum होता है, minus B upon A, हमने उस concept को काम में लिया है, और दोनों root का product होता है, C upon A, दूसरा हमने उस concept को काम में लिया, तो दोनों root का जो difference है, वो हम find कर सकते हैं इस formula से, question number 4 के बाद मैं question number 5 की और बढ़ता हूँ, यह भी 2019 के first paper का ही question है, इस quadratic inequality को अगर मैं solve करूंगा, तो X की मेरे पास दो value आएगी, एक X की value 3 आ रही है, एक X की value 4 आ रही है, alternate sign लेते हैं हम इस तरीक के से यहां पर, greater than zero का मतलब positive, तो positive वाड़े portion मेरे answer हो जाएंगे, मेरा answer minus infinite से 3 हो जाएगा, और 4 से लेकर infinite हो जाएगा, असान question, इसका answer D option है, इसके बाद question number 4 के बाद, मैं question number 5 की और चलता हूँ, लेकिन यह 2019 का second paper का है, इसका मतलब 2019 के first paper में हमारे पास equation chapter में से यह 5 question थे, और पांचो question बिल्कुल असान थे, मैं शुरू करते हैं 2019 के second paper के साथ, पहला question, the sum of real number and its reciprocal, किसी number और उसके reciprocal का sum जो है, वो 26 बटा में 5 है, how many such number of possible, इसको solve करेंगे, quadratic equation बढ़ेगी, इसलिए इस question का answer C option हो जाएगा, quadratic equation के दो root आएगे, आप इसको solve करेंगे, quadratic equation का एक root 5 आएगा, और एक root 1 by 5 आएगा, तो हम बोलेंगे इस equation के दो root है, बिल्कुल नकली question, इसका answer C option है, मैं दूसरे question के और बढ़ता हूँ, second question कुछ यहसा है, if the equation and this equation have a common root, दोनों equations का एक root common है, तो के की value बताओ क्या हूँ, पहली equation x square plus 5x plus 6 is equal to 0, दूसरी equation है, x square plus kx plus 1 equal to 0, question में बोला गया है, कि इन दोनों equation का एक root जो है, वो common है, तो के की value बताओ क्या है, तो मुझे पता है, इस equation के दो root आएएंगे, एक root इसका –2 आएगा, एक root –3 आएगा, अगर –2 root common होता है, तो –2 इसको भी satisfy करेगा, 4-2 के plus 1 equal to 0 हो जाएगा, k की value आपके पास 5x2 आजएगी, और अगर –3 root इसका भी common होता है, तो –3 इस equation को satisfy करेगा, 9-3 के plus 1 equal to 0 हो जाएगा, k की value आपके पास 10 by 3 आजएगी तो k की value या तो ये होएगी या ये होगी आपका answer भी option हो जाएगा तो पहले equation से दोनों रूट निकाल कर हमने उनको काम में लिया question number 2 के बाद मैं question number 3 की और चलता हूँ question number 3 x minus alpha, x minus beta, x minus gamma ये cubical equation के 3 factor होगे और cubical equation के अगर आपको तीनों factor दिये हों या फिर आप इन तीनों equations को अपस में factors को multiply कर देंगे तो आपको जो result मिलेगा वो first option मिलेगा क्योंकि cubical equation कुछ इस तरीके की होती है x q minus root का sum plus 2-2 root का pair लेकर उनका sum minus root का product जिस तरीके से हमें पता है quadratic के लिए दोनों root को product करके कुछ ऐसा आता है जो कि हमारे पास एक quadratic equation बनती है उसी तरीके से cubical equation के तीनों factor को multiply करने पर इस type का result मिलेगा तो तीसरे question का answer आपके पास ये option हो जाएगा question number 3 के बाद मैं question number 4 की और चलता हूँ question number 4 a person carries रुपाई 500 want to buy apple and orange out of it apple की cost 5 रुपाई है तो total उसने 5X apple खरीद ली orange की cost 7 रुपाई है तो उसने total 7Y orange खरीद ली और total पैसा उसके पास 500 है then what is the number of way in which a person can buy both apple and orange using total amount तो कितने तरीके से वो apple और orange को खरीद सकता है उसके वोई 500 रुपाई है कितने तरीके से खरीद सकता है ये इस question का answer है तो यहां से अगर मैं 5X की value निकालता हूँ या फिर X की value निकालता हूँ ये 500-7Y upon में 5 आएगी तो Y की कोई ऐसी value रखूँ कि ये 5 से divide हो जाएगी तो Y को मुझे 5 रखके ही शुरुआत करनी पड़ेगी Y को जैसे ही 5 रखा X की value में रपास आजाएगी 500 में से 35 गया 400, 65 upon 5 X की value आएगी 93 X की value 93 आएगी अब Y की value में रपास यहां पर 5 आ रही है अगली बार मैं Y की value 10 पूट करूँगा तो X की value में रपास इसमें से 7 कम होके 86 हो जाएगी उसके बाद Y की value 15 हो सकती है 20 हो सकती है 25 हो सकती है 30 हो सकती है 35 हो सकती है ऐसे करते करते 40 हो सकती है Y की value फिर 45 हो सकती है फिर 50 हो सकती है फिर 55 हो सकती है फिर 60 हो सकती है उसके बाद 65 हो सकती है और उसके बाद 70 हो सकती है लेकिन 70 से ज़्यादा नहीं हो सकती क्योंकि Y की वेले जैसी मैं यहां पर 70 पुट करूँगा तो 500 में से 490 गया 10 बटा 5 आप कौनसर 2 मिलेगा Y को 70 पुट करने पर X की वेले आपको 2 मिल रही है अब अगर Y की वेले 70 से ज़्यादा पुट कर दोगे तो X की वेले नेगटिव हो जाएगी जो कि संभव नहीं है तो यहीं से मुझे इस क्वेश्चन कांसर देखना पड़ेगा कि Y की कितनी वेल्यू आई है X और Y की कितने पेर आए हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, और चौदा टोटल आपके पास यहां पर चौदा पेर हो गए है ठीक बात अब उसने यहां पर पुछा गया कि परसन कैरीज रुपाई 500 वांन्स टु बाइ एपल अरेंज आउट उफिश हम उसने एपल भी खूदने है, उसने ओर बिक खूदने थे वन एपल की कॉष्ट दे रखिये, वन ओरेंज की कॉष्ट दे रखिये तो कितने तरीके से यहां पर खूद सकता है उसने दोनों चीज़े खरीदनी है ऐसा नहीं हो सकता कि आप Y को 0 माल ले ये बात गलत हो जाएगी Y को आप 0 नहीं ले सकते क्योंकि अगर Y को 0 लोगे तो X की वेली जरूर आपके पास 100 आजाएगी लेकिन उसको Apple और Orange दोनों खरीदनी है किसी को भी वो 0 नहीं कर सकता कम से कम एक किलो तो खरीदना ही खरीदना है इसलिए इस Question कांसर 14 आएगा अगर ऐसी बात जरूरी नहीं होती तब अपने इस Cancer 15 कह सकते थे लेकिन यहाँ दोनों को एक एक किलो तो जरूर कम से कम खरीदना ही खरीदना है इसलिए इस question का answer भी option होईगा Y को 10 रखा मैं Y की value में 5-5 बढ़ाता गया इसमें और Y की value का अगर आ 5-5 बढ़ाओगे तो X की value 7-7 कम होएगी 7-7 X की value कम होती जाएगी इस तरीके से Y की value का 5-5 बढ़ाते जाएगे X की value 7-7 कम होती जाएगी question number 4 के बाद मैं question number 5 की और चलता हूँ question number 5 उसने बोला दा real number X is such that इसकी maximum value कहां पर होएगी तो इस तरीके से आपको एक quadratic expression दिया गया है इसकी maximum value पूछिए कहां होगी तो हमें पता है minus B upon 2A पर होती है तो इस तरीके से यहां पर X की value मेरे पास plus का 0.5 आ रही है C option इस question का answer है maximum value जो है वो minus B upon 2A पर होती है question number 5 के बाद question number 6 की और चलता हूँ the sum of square of 4 consecutive natural numbers is 294 what is the sum of numbers 4 मुझे लगातर number लेने हैं एक X ले लिया अगला X plus 1 ले लिया अगला X plus 2 ले लिया अगला X plus 3 ले लिया इनके square का sum आपको 294 दिया है तो यह बनेगा 4X square 2X, 4X और 6X 12X होजेगा यह आजेगा 149 जो के 14 होजेगा equal to 294 4X square plus 12X minus 280 is equal to 0 4 से divide करने पर कुछ ऐसा आएगा X square plus 3X minus 17 जब आप इसके factor करेंगे तो आपको X plus 10 और X minus 7 इसके factor मिलेंगे तो X की value आपके पास 7 होगी तो जिन चार नमबरों की बात करी है वो नमबर 7, 8, 9 और 10 हो जाएगे और यहां से आप इस question का answer कहा सकते हो 34 आजेगा क्योंकि हमें इन सभी का sum पूछा है इन सभी का sum पूछा है तो question number 6 का answer आपके पास 34 बज़ेगा 34 मैं question number 7 क्यों चलता हूँ question number 7 कहता है था equation hedge roots to P and Q equal to P and Q इस equation के root P और Q है अगर P और Q इस equation के root है तो मुझे पता है root का product जो होता है वो C by A होता है और यहां से पता लग गया कि P की value बनाएगी और root का sum जो होता है वो मुझे पता है minus B upon A होता है मतलब minus P आएगी P की जगा पर one put कर दे Q की value आपको minus 2 मिल जाएगी क्योंकि P की value आपने one already निकाली हुई है तो question number 7 का answer आपके पास एए option आ जाएगा P और Q इस equation के root थे तो root का sum minus B upon A होता है और root का जो product है वो C upon A होता है हमने इस concept को काम में लिए question number 7 के बाद question number में 8 की और चलता हूँ if B minus 6 is the root of this equation B minus 6 is one root of this equation B minus 6 नहीं आएगा कुछ गडबड़ा है यहाँ पर if B minus 6 is one root of the equation where B कोई एक integer है what is the maximum value of B B की maximum value क्या होगी तो B minus 6 की जगह पर यहाँ पर यहाँ आना चाहिए X minus 6 कि अगर X minus 6 इस equation का root है if X minus 6 is one root of this quadratic equation तो B की value what is the maximum value of B square अगर 6 6 equation का root है तो 6 इस equation को satisfy करेगा और फिर आपके पास B की value तो 0 आजाएगी नहीं ऐसा नहीं है ऐसा नहीं है तो यहाँ पर question क्या हो सकता है question के अंदर थोड़ी सी mistake है अगर वह ऐसा बोल दे कि X minus B इस equation का एक root है तब क्या होगा X minus B अगर इस equation का एक root है तो X equal to B इस equation को satisfy करेगा B square minus 6 B plus B बराबर 0 आजागा तब तब B square minus 5 B equal to 0 हो जाएगा तब B की value 0 आजाएगी B की value 5 आएगी तब B square की value हम 25 बोलेंगे तो यहाँ पर इस question में correction किस जगह पर होगी correction किस जगह पर होगी if B minus 6 is one root of quadratic equation where B is an integer then what is the maximum value of B square इस question के अंदर कहां पर correction हो सकती है B minus 6 एक second मैं इस question को एक बार question paper में देखता हूँ इस question का जवाब क्या होगा तो यह question हमारे पास CDS 2019 के second paper में है 2019 का second paper maths का और इस question के अंदर दिया है कौन सा question है यह what is value question है if B minus 6 से start हो रहा है if B minus 6 if B minus 6 if B minus 6 यह trigonometry के question आगे यह geometry के होगे geometry plus mensuration यह भी geometry mensuration यह quality दिखाई दे रही है ठीक है उसके बाद दुबारा geometry mensuration यह कुछ ऐसा question है यह square root का question हो गया area number sum of square ठीक है हाँ ठीक है question में बोला गया है if B minus 6 is one root of quadratic equation मतलब question बिलकुल ठीक है इसका मतलब यह हुआ कि question बिलकुल ठीक है मुझे लगा इस question के अंदर कोई correction है लेकिन ऐसा नहीं है B minus 6 ही इस equation का root दिया है if B minus 6 is one root of quadratic equation ठीक है अगर B minus 6 इसका root है तो भी B minus 6 पूरा ही equation के अंदर put करना पड़ेगा X की जगा B minus 6 put करूँगा X की जगा पर मैं B minus 6 put करूँगा कुछ इस तरीके से वो satisfy करेगा तो यहां बढ़ेगा B square minus 12 of B plus 36 minus 6 B plus 36 plus B equal to 0 तो यह बढ़ेगा B square 12 of B और 6 B यह होगा माइनस का 18 और plus का 1 माइनस का 17 B आगे 36 और 36 मेरे पास आजेगा 72 A equal to 0 तो यहां पर यह मेरे पास एक quadratic equation बनगी जिसको soul करके B की 2 value आ रही है एक 8 हरी एक 9 आ रही है तो B square की maximum value जो होएगी वो 9 का square 81 होगी इस question का answer D option है तो यह था question number 7 के बाद question number 8 B minus 6 पूरा ही इस equation का root था तो X की जगा B minus 6 रखा B की 2 value आई उस और उन में से हमने maximum value ली है question number 8 के बाद मैं question number 9 की और चलता हूँ question number 9 कहता what is the maximum value of this इस पूरे की maximum value कब होएगी जब upon वाला minimum होगा और नीचे बादे की minimum value होती है minus D by 4 तो यह बढ़ेंगा minus का B square minus 4 AC upon में 2 A तो यह बढ़ेंगा 15 by 2 यह 15 by 2 upon में आ रहा है चेक कर लो 4 A सोरी यहां पर 15 by 4 यह 15 by 4 जो है यह upon में आएगा इसकी जगाए पर और जब में इसकी जगाए पर 15 by 4 रखता हूँ तो मेरा answer आजएगा 4 by 15 आजएगा तो question number 9 का answer आपके पास 4 by 15 D option हो जाएगा question number 10 जो कि हमाराज का last question है 2019 के second paper का two numbers P and Q are such that the quadratic equation has minus 6 as sum ठीक बात है and the product of roots sum भी minus 6 है product भी minus 6 है तो मुझे पता है root का जो sum होता है वो minus B upon A होता है जिसको question के अंदर minus 6 बोला गया तो अब यहां से पता लगा कि P की value जो आ रही है 1 by 2 आ रही है दोनों root का product जो है वो C upon में A होता है और यह भी question के अंदर minus 6 ही बोला गया है और P की जगाए पर अगर मैं 1 by 2 put कर दूँ P की value अगर मैं 1 by 2 put करता हूँ तो 4Q is equal to minus 6 होगा P की value minus का 3 by 2 आएगी और sorry Q की value आएगी minus का 3 by 2 question में P और Q का difference पूछा है तो 1 by 2 और minus 3 by 2 का जो difference आ रहा है वो आपके पास 2 आ रहा है तो इस question का answer C option हो जाएगा 4 by 2 मतलब 2 हमारा इस question का answer है तो ये थे 2019 के second paper के 10 question अमीदा आपको समझाए होंगे थैंक यू सबी को जय हिंदा